करन जोहर बन गए हैं डाडी कूल करन ने बताया कि वो जब किसी इवेंट पर आते हैं तो अपने ट्विन्स को काफी मिस करते हैं करन ने ये भी बताया कि वो रूही और यश के आने से कितने एक्साइटेट हैं करन जोहर ने अपने सोचल हैंजल पर शेर की अपने बेबीज यशा रूही के क्रिब्स की पिक्चर जहां बेबी गल रूही के क्रिब्स पर उनका नाम पिंक कलर से लिखा हुआ था वहीं बेबी बॉई यश का नाम ब्लू कलर से लिखा गया है साथ ही करन ने अपने बेबी के पालने को special तरह के नेट से design करवाया है ताकि यश रूही को bad air से protect किया जा सके करन जोहर के twins से मिलकर प्रीटी जन्ता काफी खुश हैं प्रीटी ने करन के बेबी से मिलकर अपने खुशी को किया social media पर express प्रिती जिन्टा रोट इट वस अवर्वेल्मिंग एंड मैजिकल एक्सपिरियंस तु सी करन जोहर और यश और रूही तोगेदर आपसलूटली इन लॉव विट तू कुटीज तू कुटीज तू किरन पहुंचे करन के घर उनके बेबीज रूही और यश से मिलने जहां उन और शेकर भागिश्री विट हस्बंट सभी ने लेट नाइट तक की करन के घर पाठी करन जोहर के ट्विन्स आ गए हैं घर और जब से करन के बेबीज अपने घर आए बीचान सिलेब्स उनसे मिलने पहुंच रहे हैं शारुख खान की वाइफ गौरी खान और शाहित कपू पहुंचे करन के बेबी से मिलने उनके घर हाला की करन के बेबी से मिलने की परमिशन फिलाल किसी को नहीं है बस करन के दोस्त उन्हें दूर से देख सकते हैं करन के स्टूडेंस वरुन धावन और सिधार्थ मलहुत्रा पहुंचे अपने मेंट और करन जोहर के न्यूबॉन से हर कोई करन के घर खीचा चला आ रहा है यहां ध्यान देने वाली बात तो यह है कि कट्रीना की करन से बढ़ती नज़्दीकी की वज़ा से गौसिप नूस अनलोड़ दूम अपनाव